हलो प्रेंट्स गुड मॉर्णिंग टो भीवन अल्जेवरा का किप्सस नंबर 35 से इस वीडियो में कंटिन्यू कर रहे हैं देखें किप्सस नंबर 35 पुछा गया है आपके प्रस्ट में A B पलस B C पलस C A बरबर 20 दिया है तो यह आपसे पुछा है इसका मान क्या होगा तो यहाँ पर पुछा है जिसमें A पलस B पलस C दिया है तो साथ से पहले इसका भालू आप निकालेजिए तो आप जाते होंगे फर्मूला A पलस B पलस C का होल स्कॉार का फर्मूला होता है A स्कॉार पलस BA स्कॉार पलस C स्कॉार पलस 2 इंटू A B पलस BC पलस CA यह सभी लोग दामते होंगे तो next step कर जो हम करना चाहे तो square उधर जाएगा तो root under में हो जाएगा यनि कि यह हम लिख सकते हैं a plus b plus c परबर root under a square plus b square plus c square उसके बाद plus 2 into a b plus b c plus c a इस तरह से लिख सकते हैं अब देखें यह हम बार यह आपके प्रस्ट में दिया है कितना दिया है 20 a square plus b square plus c square दिया है 20 तो इसके स्कार पर 20 हमने लिखा फिर plus उसके बाद क्या है 2 into a b plus b c plus c यह दिया है 8 अब इसे solve कर सकते हैं तो कितना हो जाएगा 20 plus यह दो अठी 16 यानि कि यह 36 हो जाएगा 36 का बर्गमूल 6 सब लोग जानते हैं यह दो सकते हैं a plus b plus c का मान कितना हो गया 6 हो गया अब देखिए यह जो आपका दिया गया है यह एक प्रकार का फॉर्मूला है इसका फॉर्मूला है तो aq plus bq plus cq minus 3abc बरबर होता है इसे हम लिख सकते हैं 1 by 2 और यहां पर यह small bracket में लिखा गया है तो small bracket में ही हम लिख देते हैं a plus b plus c उसके बाद a square bracket में लिखा है a minus b का whole square plus b minus c का whole square plus 3 minus a का whole square और इसे के equivalent और भी हम इसका formula लिख सकते हैं क्या होता है तो next देखिए a plus b plus c into इसे का whole square यानिकि a plus b plus c का whole square उसके बाद क्या करना है minus 3 times of a b plus b c plus c यह भी इसे का formula होता है तो देखिए इसके जगा पर हम यह भी लिख सकते हैं तो a plus b plus c हमने निकाल लिए 6 तो यहाँ पर 6 लिखेंगे उसके बाद इसका square यानिकि a plus b plus c का square यानिकि 6 का square उसके बाद minus 3 times of a b plus b c plus c यह कितना है तो यह आपका 8 है अब इसको solve करते हैं तो कितना हो जाएगा? 6 और यहाँ पर square bracket में 6 चक 36 और minus 23 24 तो यहाँ पर 36 में से 24 घटा आगे तो 12 होगा यानिकि 6 गुना 12 तो कितना 72 यह कौंस options दिया है? किवसंस नमबर देखे 35, options नमबर आपका a में दिया है 72, इसके बाद देखे लेक्स किवसंस 36, किवसंस नमबर देखे 36 पुछा गया है ससी सिधियर 6 जून 2019 मौर्नेंग बाले सिप्ट में, x बरबर a पलस एक वटाए, y बरबर a माइनस एक वटाए, तो root अंडर x to the power 4 plus y to the power 4 minus 2x square by square का मान क्या होगा, तो सबसे पहले इसको हम सजा करके लिख सकते हैं इस तरह से, यह आपका क्या है, x square minus y square का whole square है, अगर जो इसे break कीजेगा तो यह result आ जाएगा, अब यह square से हम square root को cancel कर सकते हैं इस तरह से, तो क्या आपका अगया, x square minus y square हो गया, यानि कि इतना क मान क्या होगा, जो आप से पुछा है, और इसको भी हम लिख सकते हैं, x plus y into x minus y के format में लिख सकते हैं, अब देखिए, यहाँ पर आपके प्रस में, x बरबर यह दिया है, y बरबर यह दिया है, तो यहाँ पर हम y लिख देते हैं, a minus 1 बटाई, अब की बार क्या करते हैं, द 2 बटाई, a होगा, तो यहाँ पर x plus y कितना हो गया, यह आपका 2a, और x minus y कितना हो गया, 2 बटे a, तो यह से एक कैंसिल हो जाएगा, यानिकि 2 गुना 2, तो 4 आपका इंसर हो जाएगा, कॉंसॉप्शन से 36 का देखते हैं, ओप्शन्स नमबर d में दिया गया है, नेक्स्ट इसका माल क्या होगा, तो इसको हम सजा करके लिख सकते हैं, 2x स्कور को लिख सकते हैं, 1 स्कॐार पलस एक्स उ्कॐार तो यह आपका 2 x स्कॐार हो गया, उसके बाद पलस 2 स्कॐार पलस 6 x minus 2 x बाई, और पलस 9 बराबर 0, अब दिखिए, यह x स्कॐार लेते हैं, उसके बाद ये 6x सम लेते हैं और इसके बार ये 9 लेते हैं तो ये आप देख सकते हैं कि इतना आपका x पलस 3 का होल स्कॉर हो रहा है इसके बार देखिए पलस अब जो भी बचा ये आपका x स्कॉर उसके बार ये माइनस 2x y लिकी देते हैं उसके बार पलस y स्कॉर और इतना बराबर 0 येहां पर देख सकते हैं ये पलस तो ये आपका क्या है x माइनस y का होल स्कॉर है तो इसको भी इस परह से सजा करके लिख सकते हैं इतना बराबर 0 अब जब इस परकार का खॉर्मेट होता है तो आप जा हो गिया या देट में सब वो सकते हैं कि x का मान आपका माइनस 3 है तो y का मान की कितना माइनस 3 ही होगा क्योंकि x बरबर y हो गिया अब किफस्स में आपसे यह पुचा है इधर लिख देते हैं यह आपसे पुच्छा गया है 4xq- yq Q पलस X square by square का मान क्या होगा जो पुछा है तो फोर X Q मतलब यहां पर minus 3 का Q करना है फिर minus 2 Q यनि कि यहां भी आपको minus 3 का Q करना है उसके बाद पलस यहां पर minus 3 का square फिर यहां भी minus 3 का square अब सुर्ण किजिए तो माइनस 3 का Q कितना होगा? माइनस 27, 27 कुना 4, 108 यानि माइनस में 108 हो गया उसके बाद माइनस 3 का Q तो माइनस 27, माइनस माइनस पलस सताइस यहां लिख सकते हैं और यह देखिए यह भी 9, यह भी 9 तो 9, 9, 81 हम लिख सकते हैं यह माइनस 108 और पलस 81 और 27 जोड़ेंगे तो यह पलस में 108 होगा तो यहां पर 108 पलस में 108 माइनस में तो यह कैंसिल भी कर सकते हैं आपका इंसर कितना हो गया? 0 कौन सौ उप्संस है? 37 का देखिए, उप्संस नमबर आपका A में दिया गया है 0 अब नेच्श कितनस देखते है, 38 कितनस नमबर देखिए, 38 पुछा गया है एससे सिरियर 6 जून 2019 इविनिक बाले सिफ्क में A पलस 1 बटा A बरबर 3 है तो A to D power 4 पलस 1 बटा A to D power 4 का मान किसके बरबर होगा? तो पहले concept पे हम बताते हैं, देखिए, X पलस 1 बटा X बरबर K होता है तो X square पलस 1 बटा X square क्या होगा? K का square minus 2 और फिर अगर जो हम square इसका करेंगे, तो X to D power 4 पलस 1 बटा X to D power 4 ये क्या होगा? तो मान लिजे कि इसका मान आ गया L, तो ये क्या हो जागा आपकी बार L का square minus 2 इसी प्रकार से आगे continue चलते रहेगा, आपकी बार मान लिजे, X to D power 8 पलस 1 बटा X to D power 8 जब इसका square करेंगे तो ये होगा, तो ये मान लेते ही कि आया M, तो next क्या हो जागा? M का square minus 2, इस तरह से ये series continue चलते रहता है, तो देखिए, इसी प्रकार का, यूज करकी एक उसस दिया है, तो सबसे तहले यहाँ पर, A square plus 1 बटा A square निकालेंगी, तो क्या होगा? तीन का square minus 2, येलिकी 39 minus 2, that means कहने का मतलब 7 हो गया, उसके बाद 30 का square करेंगे, तो A to D power 4 पलस 1 बटा A to D power 4, इसका मान क्या होगा? येलि 7 का square minus 2, that means कहने का मतलब कितना हो गया? 89 minus 2, येलिकी 47, कौन सो options है? कि options number 38 का options number B में आपका दिया गया है, ये आपका 47, अगर जो आपसे पुष्टा कि A to D power 8 पलस 1 बटा A to D power 8 का मान क्या होता? तो आपकी बाद फिर 47 का square करते हैं, और उसके बाद क्या करते हैं? उसके बाद 2 आपको घटाना होता, तो 47 का square कितना होता? तो 50 से 3 कम है, 3 का square, 0 now, उसके बाद 25 में से 3 कम करते हैं, येलिकी 22, और इसमें से 2 घटा देंगे, येलिकी 22, 0, 7 हो जाता, जो भी पूछे आप ब पूछा गया है, ससे सिद्रियत 7 जुन 2019, मौर्णिंग वाले सिप्ट में, ये दिया है, x to the power 4 minus 6 x square minus 1 बरबर 0, तो आपसे ये पुछा है, x to the power 6 minus 5 x square plus 5 x square minus 1 x square कितना है? 6 और पलस 5 इतना कमान क्या होगा? तो यहां पर सबसे पहले आपको बराबर के दोनों तरफ x square से उभ ये लगी से करेंगे, यानिकी x to the power 4 x square और minus 6 x square, बटे x square, और minus 1 x square, और 0 x square मतलब 0, ये कितना हो गया? यानिकी x to the power 2 हो जाएगा, minus ये आपका 6 हो जाएगा, क्योंकि ये cancel हो जाएगा, और minus 1y x square बरबर आपका ये 0, ये आपका 0 है, minus 6 उदार जाएगा, तो पलस 6, डैटन लेकि x square minus 1 बटा x square का मान कितना हो गया 6, आप देखिए एक कंसर्प्ते हां हम बताते हैं आपको आना चाहिए कि x minus 1 बटा x बरबर अगर जो k होता है, तो x का q minus 1 बटा x का q क्या होता है, ये k का q होता है, उसके बार पलस 3 गुना k होता है, इतना आपको आना चाहिए, तो यहां पर आप देख सकते हैं, ये इस format में है, यहां पर x square की जगह पर x है सिर्फ, और इस तरह से यहां पर k का मान कितना दिख रहा है 6, तो अगर जो इसका q करेंगे, तो क्या हो जाएगा, एकस पर पावर 6 माइनस एक बटा x पर पावर 6 बराबर 6 का q पलस 3 गुना 6 हम लिख सकते हैं, तो 6 का q 216 होता है, और 3, 6, 18, 16, 22, 32, 32, 34, यनि कि यह आपका 234 के बराबर हो जाएगा, अब इसको सजा करते हम लिख सकते हैं, यह एकस पर पावर 6 है, और यह माइनस में एक बटा x पर पावर 6, उसके बाद यहां से हम माइनस कॉमर ले लेते हैं, 5, तो x स्क्वार माइनस एक बटा x स्क्वार यह हो जाएगा, और यह आपका पलस 5 ऐसे ही रहेगा, तो इसका भलू हमने निकाल लिया है, कितना है यह यह आपका 234, तो 234 हमने लिखा, माइनस, इसके बाद देखिए, यह आपका x स्क्वार माइनस एक वटा x स्क्वार का मान, यह निकाला था 6 है, तो इहाँ पर 6 हमने लिखा, और यह आपका पलस 5, तो देखिए, 234 माइनस 5 के 30 और पलस 5, तो हम बोच सकते हैं, 234 में से कौनस ओप्संस दिया है दो सो नो यह ओप्संस नंबर वी में दिया गया है अब नेक्स कि प्संस देखते हैं उन चालिस के बाद कौनस दिया है तो यहां पर आपको एक्स क्यू बनाना है डेक्स कहने का मतलब दोनों तरफ आपको घंड करना होगा क्यू करने पर इस तरह से आप बोल सकते हैं एक्स प्लस पी का होल क्यू और इधर आपका दो का क्यू करेंगे तो यह एक्स का होल क्यू का फर्मूला आपको आना चाहिए क्या होता है एक्यू तो यहां पर एक्स का क्यू हो जाएगा पलस बी क्यू यह दिकी पी का क्यू हो ज देख सकते हैं यह X का Q पलस यह P का Q और यह कितना हो जाएगा 3XP गुना X करेंगे तो कितना हो जाएगा गुना किजिएगा तो 3XSquare P हो लाएगा और पलस या आप इसे गुना नहीं किजिए तो डायरेक्ट अगर जो X पलस P का यहां मान रख सकते हैं आप रख सकते हैं एकस पलस थी का मान दो है तो यहां पर हम 2 रख सकते हैं तो वह जिसा ही करते हैं यारेटि की 3XP यहां पर 2 रख देते हैं तो यह आपका 2 का Q आथ के बराबर हो जाएगा आप देखिए एकस का Q पलस P का Q और यह 3 दोनी च्छे एकस पी बराबर कितना 8 तो यही तो आपसे पुछा था देख सकते हैं तो इसका मन डायरेक्थ अमार्ठ लिख सकते हैं. कौं सॉप्सन्स है? छालिस का देखिए options no. pää आपका C में दिया गया है. इसके बार देखिए next कुर्संस, कुर्शंस no. 41. क्यूशंस नमबर देखिए 41 ये भी बहुत ही important क्यूशंस है ये प्रस्ट आपका पुछा गया है SACCJL 7 जुन 2019 आफ्टर मुन बाले सिर्ट में X स्कुर्ण माइनस 3 X माइनस 1 बरबर 0 दिया है तो X स्कुर्ण पलस 8 X माइनस 1 इंटू X Q पलस X पे पावर माइनस 1 और इतना पे पावर फिर है माइनस 1 इसका मान क्या होगा तो पहले यहाँ पर इसे थोड़ा solve कर देते हैं दोनों तरफ आपको सबसे पहले X से जवायट करना है तो ये X स्कुर्ण बाटा X कितना हो जाएगा X फिर माइनस 3 X बाटे X यानि कि 3 हो जाएगा फिर माइनस 1 बाटा X हो जाएगा ये 0 बाटा X ये 0 के बराबर होगा तो X माइनस 1 बाटा X बराबर हम लिख सकते हैं 0 और माइनस 3 उधर जाएगा तो पलस 3 हो जाएगा ये निकि X माइनस 1 बाटा X का मान कितना हो गया 3 इसके बाट देखें नेक्स फिर माटा ये जो लिखा गया है X स्कुर्ण पलस 8 X माइनस 1 इंटू कितना लिखा है ये लिखा है X Q पलस X पर पलस 9 को हम लिख सकते हैं 1 बाटा X और इस पर पलस इंट एक्स माइनस 1 और यहाँ पर देखें आप फॉर्मुला जमते होंगे कि X पर पावर माइनस M बरबर हम लिख सकते हैं 1 बाटा X पर पावर M तो यहाँ पर X Q पलस 1 बाटा X पर पावर माइनस 1 है तो इससे लिख सकते हैं 1 बाटा X Q पलस 1 बाटा X इस तरह से लिख सकते हैं अब next step ध्यान से देखेगा, इसे आपको LCM लेकर solve करना होगा, तो यह ऐसे ही रहेगा, यह लिकी x square plus 8x minus 1 और इसे solve करेंगे, तो एक बटा, यह क्या हो जाएगा, LCM आपका x हो जाएगा नीचे, x गुना x2 तो x to the power 4 और पलस यहाँ पर एक होगा, यह x उपर चला जाएगा इस तरह से, that means कहने का मतलब हम इसे लिख सकते हैं, next step यहाँ लिख रहे हैं, तो अगर जो आप यहाँ गुना भी कर सकते हैं, तो गुना किजिएगा तो कितना हो जाएगा यह, x उपर चला जाएगा, तो यहाँ पर उपर हम कर देते हैं, यही पर next step में, तो यह x square plus 8x minus 1 into, क्या हो जाएगा, x बटे, x to the power 4 plus 1, अब x से इसमें आप गुना कर सकते हैं, तो यहाँ गुना करते हैं, यह हो जाएगा, x q plus 8x square और minus 1, बटे, कितना, यह आपका x पर 4 plus 1 है, अब उपर x square common लेते हैं, और नीचे भी x square common लेते हैं, तो next step देखेंगा, उपर से हम x square common ले र हो जाएगा, और नीचे में x square common लेंगे, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर x square और plus 1 बटा x square हो जाएगा, यह cancel कर सकते हैं, अब देखें, यहाँ पर यह आपका क्या हो गया, x minus 1 बटा x, और यह plus 8, बटे, यह x square plus 1 बटा x square है, तो यहाँ पर आप formula को जाते होंगे, x minus 1 बट पर k होता है, तो x square plus 1 बटा x square क्या होता है, k का square plus 2 होता है, यह सभी लोग जाते होंगे, तो यहाँ पर x minus 1 बटा x 3 है, तो x square plus 1 बटा x square क्या होगा, 3 का square plus 2, यहाँ देखें, x minus 1 बटा x का माह सबसे पहले 3, तो यहाँ पर हम 3 रख सकते हैं, यहाँ पर रख रहे हैं, 3 और और पलस उसके बाद 8 है, बटे, नीचे में देखिए, एक सस्क्वार पलस एक बटा एक सस्क्वार का मानी गारा हमने निकाला, तो उपर में 3 पलस 7 गारा और नीचे में भी गारा, यह कैंसल हो जाएगा, तो एक आप कैंसल हो जाएगा, कॉंस ओप्शन्स है, 41 का देखिए, ओप्शन्स नंबर C में दिया गया है, एक, इसके बाद देखते हैं, एक स्क्रिप्शन्स नंबर 42, कुप्शन्स नंबर देखिए, 42, यदि एक स्पलस बाई पलस जेड बरबर 0 है, तो एक सस्क्वार पलस बाई स्क्वार पलस जेड अस्क्वार भागा, जेड अस्क्वार इस प्रश्म को आप भायलो पुटिंग से बना सकते हैं यहां पर एक लेते हैं तो एक लेते हैं तो जेड का मान आपको माइनस दो लेना होगा क्योंकि एक बरवर एक लेंगे बाई बरवर भी एक लेंगे तो जेड का मान आपकर जो माइनस दो लेंगे तो यह एक पलस एक दो माइनस दो जिरो हो जाएगा तो यहां पर उसी प्रकार से हल करेंगे तो देखें, X का मानेक है तो X स्क्वार भी कितना होगा X स्क्वार भी, एक का स्क्वार एक होगा फिर Y का मानेक है, तो Y स्क्वार कितना होगा एक का स्क्वार एक होगा और Z स्क्वार भी निकाल देते हैं तो माइनस 2 का स्क्वार कितना चार हो जाएगा अभी हाँ पर इसका भरूर रखेंगे तो next step देख सकते हैं x स्क्वार पलस y स्क्वार यानिकी 1 पलस 1 फिर पलस z स्क्वार यानिकी 4 बटे z स्क्वार है यानिकी 4 माइनस x गुणा y यानिकी x y का माण एक एक लिए हैं तो एक कुना एक यह चार एक पांच एक छे बटे चार माइनस यहां पर एक कुना एक तो एक डैट इस छे बटा तीन तो यह आपका दो हो जाएगा कौंस ओप्शनस है 42 का देखिए ओप्शनस नंबर बी में दिया गया है दो इसके बार नेक्स्ट की पुछा गया है ससी सिजियल 10 जुन 2019 आफ्टर नून वाले सिट में यदि रूट एक स्क्वार पलस एक बटा एक स्क्वार का मान क्या होगा तो सबसे ताहिए रूट एक्स माइनस एक बटा रूट एक्स बरबर अगर जो के होता है तो दोनों तरफ हम स्क्वार करते हैं तो एकस माइनस दो गुना रूट एकस गुना एक बटा रूट एकस तो रूट एकस से रूट एकस कैसे हो जाएगा यानिकि माइनस दो बरबर यह आपका के का स्क्वार यानिकि एकस पलस एक बरबर हम लिख सकते हैं के का स्क्वार और माइनस दो धर जाएगा तो पलस दो तो इसका इंज करके डायरेक्ट यह हम लिख रहे हैं यह क्या हो जाएगा एक्स पलस एक बटा एक्स बराबर चार का स्कॉर पलस दो यहां पर हम अठारा लिख सकते हैं X plus 1 वाटा X 18 हो गया और बहुत पर हम बता चुके हैं कि X plus 1 वाटा X बरबर अगर जो K रहता है तो फिर इसका स्क्वार करेंगे तो X 2 पलस 1 वाटा X स्क्वार क्या होता है? K का स्क्वार माइनस 2 होता है, तो यहां डैरेक्ट हम लिखते हैं X square plus 1 बटा X square होगा K का square minus 2 तो यहां पर 18 का square minus 2 18 का square 324 होता है 2 घटावे में तो कितना हो देगा 322 options number से correct answer है Next किपसंस देखे है 44 किपसंस नमर देखे है 44, यह बहुत ही important किपसंस है इस currency से हम start कर दे हैं यह किपसंस ने बहुत ही concept छुपा हुआ है तो पहले आपको formula आना चाहिए A Q plus B Q plus C Q बरबर 3 A B C इसका format है तो यह कब होता है यह निकि A Q plus B Q पलस C Q बरबर 3 A B C यह कब होता है जब A plus B plus C बरबर 0 होता है या A बरबर B बरबर C होता है तभी यह होता है इस तरह से आपको यह condition ध्यान रखना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि A के स्थाम पर कितना है A के स्थाम पर है 3 X minus 1 और B के स्थाम पर कितना है 4 X minus 3 और C के स्थाम पर कितना है 2 X plus 1 तो अगर जो हम यह यानि कि जब ये आपका पहला कंडिसन है ये हम लिख रहे हैं कंडिसन नमबर पहला यानि कि सर्थ पहला ये आपका पहला सर्थ है और ये आपका दूसरा सर्थ है तो दोनों के अनुसार आपको देखना होगा तो अगर जो हम condition number यानि कि सर्थ number पहला से देखते हैं तो that means कहने का मतलब a plus b plus c बरबर 0 करेंगे तो यहां पर से क्या हो जाएगा तिनों को जोड़िए that means कहने का मतलब 3x minus 1 plus 4x minus 3 plus 2x plus 1 बरबर 0 करेंगे तो यहां पर से आप देख सकते हैं पहले 3x 4x 7x plus 2x यानि कि 9x और यहां पर देखें minus 1 plus से cancel कर देते हैं तो minus 3 उधर जाएगा तो plus 3 यानि कि हम बोल सकते हैं कि x का मान 3 बटा 9 यानि कि 1 बटा 3 हो गया x का मान कितना हो गया 1 बटा 3 लेकिन आपके प्रस्ट में ही दिया है x not equal to 1 y3 यानि कि प्रस्ट में आपको दिया है कि x का मान 1 बटा 3 नहीं लेना है तो यह x का मान 1 बटा 3 के बरबर नहीं है किपसिस में ही जब दिया है तो ये बाला जो आपका हो गया यानि कि x का मान 1 वटा 3 ये बाला आपका गलत हो गया यानि कि x का मान 1 वटा 3 तो आपका एंसर नहीं होगा अब पहला सर्थ के बाद आप दूसरा सर्थ को टेस्ट करेंगे यानि कि दूसरा कंडिशन को टेस्ट कर रहे हैं ये क्या है, a बराबर, b बराबर, c, that means कहने का मतलब, 3x-1 बराबर, 4x-3 बराबर, 2x-1, तो किसी दो को आप बराबर ले लिजे, मान लेते हैं, ये दो लोग को हम लेते हैं, तो यहां से देखिए, 3x-1 बराबर, 4x-3 लिख देते हैं, अब देखिए, ये आपका 4x है, पलस 3x इधार जाएगा, तो माइनस 3x हो जाएगा, ये आपका माइनस 1 है, माइनस 3 इधार आएगा, तो पलस 3, डेटिनिस यहां से बोल सकते हैं, X कमान कितना हो गया दो तो X कमान हो गया आपका दो ये कौन सा options है 44 का देखिए options number B में दिया गया है 2 तो questions number 44 आपका last है variety questions का इसके बाद 44 के बाद यहां देखिए 45 नमबर से practice questions है SSC CHSL 2021 tier 1 का questions यानि कि 2022 में CHSL का जो एक्जाम हुआ था उसका questions, questions number 45 से दिया गया है algebra का तो next video आपका कुछ भी हो सकता है algebra का या कोई और new topic का तो किसी भी new topic का आप वीडियो अगर जो चाहते है तो comments जरूर किजिए हम अपने मन से एक new topic का start करने जा रहे हैं कल आपका 11 a.m में यानि की morning 11 a.m में रहेगा आपका commercial math का arithmetic का और 3 p.m में आपका advance math का रहेगा algebra भी हो सकता है trigger भी हो सकता है और 8 p.m नाइट में आपका railway का एक set देंगे और SSE CGL का भी एक set उसका भी time fix करके आपको देंगे daily आपका CGL का भी एक set रहेगा या CPO का CGL यानि की SSE का एक set आपका रहेगा daily और railway का भी एक set देंगे रहेगा कल सही 21 अक्टूबर 2022 से ये street को continue करेगे